Hi guys, welcome to my channel. तो आज हम स्ट्रॉबेरी का प्लांट लगाने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो, सबसे पहले हमने यहाँ पर ये पाइप ले लिया है। इसके ऊपर हम कुछ मार्किंग कर लेंगे। इसका यूज़ हमें ये होगा कि ये हमें कटिंग के लिए इजी जाएगा। तो मैं इसे पाँच से दस सेंटीमीटर के बीच कट कर लूँगा और साइड को थोड़ा सा एज रखूँगा। सो, हम ये प्लांटिंग मॉडर्न मेथड से करने वाले हैं। इसमें स्पेस सेविंग मेथड भी ऐड होता है और मार्किंग होने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पूरा ये पाइप कट कर लिया है, वो भी हैंड अपने हैंड से। हमने यहाँ पर कोई मशीन नहीं यूज़ की। तो हम यहाँ पर साइड को सील करके उसमें मट्टी भर लेंगे। यहाँ पर हमने ब्लैक सॉइल यूज़ किया है। और तो हमने बीच में एक काउ डंक यानी नेचुरल फर्टिलाइज़र है जो कि एक उसकी एक लेयर बना ली है। उससे हमारे प्लांट्स अच्छे से ग्रो करेंगे और स्ट्रॉबेरीज भी आएगी। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरे स्ट्रॉबेरी के प्लांट्स है जो कि मैंने नर्सरी से लिए थे। वो ये वाला जो है वो सबसे बड़ा है, उसको ये रूटिंग आई है। सो, अब हम इसे सेपरेट करके रीप्लांट करने वाले हैं। सो, सबसे पहले हम इसे धीरे धीरे से निकाल लेंगे ज़मीन से। सो गाइस, हमने जो पाइप लिया था वो करीब करीब 20 से 25 सेंटीमीटर का था। ये बात मैंने पहले बताई नहीं थी, इसलिए अभी बता रहा हूँ। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो शेयर भी कीजिएगा। सो, हम इन्हें यहाँ पर पूरे प्लांट्स निकाल लिए हैं, आप देख सकते हैं ये कैसे है। और ये जो बीच में जो वायर टाइप है वो हम इसमें कट करने वाले हैं और सबको सेपरेट सेपरेट प्लांट करने वाले हैं। सो प्लांट करने से पहले हम इसे कट कर लेंगे। हर एक प्लांट को अलग करना है हमें। सो आफ्टर कटिंग हम इसे इस पाइप में गड्ढा करके लगा देंगे। सो, हमें ये ध्यान रखना है कि इसके रूट्स टूटे नहीं लगाते समय, इसे हल्के हाथों से लगाना है और हम सब प्लांट्स लगा लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं आप, हमने सारे प्लांट्स लगा लिए हैं और हमारे प्लांट्स हेल्दी भी है। सो ये अच्छे से ग्रोथ करेंगे। और एक बात, यहाँ पर एक फ्लावर भी आया है हमारे प्लांट को। सो गाइस, आप यहाँ देख सकते हैं हमारे प्लांटिंग और thank you for watching video.